हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि प्राइवेट नौकरियों में झारखंड को 75 प्रतिशत आरक्षण देंगे। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलें। तो क्या है, पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सरकारी और प्राइवेट नौकरियों में झारखंडियों को पचहत्तर फीसदी आरक्षण देने का वादा किया है। उन्होंने कहा है कि राज्य में झारखंड मुक्ति मोर्चा की सरकार आने पर इस नीति को लागू किया जाएगा। हेमंत सोरेन ने स्थानीय महिलाओं की नौकरियों में पचास फीसदी आरक्षण देने का आश्वासन किया। उन्होंने अनुबंध पर कार्यरत कर्मचारियों को नियमित करने की घोषणा की। हेमंत सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा की ओर से आयोजित युवा आक्रोश मोर्चा संबोधित कर रहे थे। यह मार्च राज रांची विश्वविद्यालय परिसर से शुरू होकर मोरहाबादी मैदान होते हुए राजभवन तक गया। सोरेन ने कहा कि आने वाले विधानसभा चुनाव में आक्रोशित युवा भाजपा का राजनीतिक सेंधरा करेंगे। उन्होंने कहा कि रघुवर दास में छले गए युवाओं को भी न्याय देंगे, दिलाने में मदद करेंगे। उन्होंने कहा कि उनकी सरकार आने पर 25 करोड़ तक का ठेका भी स्थानीय लोगों को दिया जाएगा। राज्य में हो रहे बाहरी तत्वों के कब्जे को भी दूर करेंगे। उन्होंने कहा कि रघुवर सरकार दूसरे राज्यों से बुला बुलाकर बाहरियों को नौकरी दे रही है। जेपीएससी और एसएससी की परीक्षाओं में परिणामों में यह देखा जा सकता है। उन्होंने जेपीएससी की हाल की सभी परीक्षाओं को परिणाम को रद्द करने की मांग की है। तो ये है तो हेमंत सोरेन जो झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने कहा है कि सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, वहाँ पर है जो कि झारखंडियों को है जो कि पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण देना चाहिए। हालाँकि जो अड़तालीस सौ ग्रेड पे के नीचे है उनके लगभग है जो कि कुछ ज़िलों को छोड़कर है जो कि लागू है कि आप है जो कि वहीं के स्थानीय लोगों को ही शामिल किया जाए, लेकिन जो बचे हुए ज़िले हैं उनके उनमें है जो कि बाहरी का प्रवेश है जनरल की सीटों पर, तो वहाँ पर काफ़ी रिजल्ट आता है। और ये हालात सिर्फ झारखंड में नहीं है, ये बिहार में भी है और ये उत्तर प्रदेश में भी है। जहाँ भी जनरल की सीटें जहाँ फुल बाहरी के लिए, तो वहाँ पर थोड़ा लोगों को उस राज्य के जो परीक्षार्थी हैं उनको थोड़ा तकलीफ़ लगता है और नेताओं को कि ये जनरल की सीटें हैं जो कि बाहरी लोग क्यों ले रहे हैं जनरल, और वो भी अच्छी संख्या में होने पर काफ़ी विरोध होती है। कम संख्या रहने पर उतना विरोध नहीं होता है क्योंकि लेकिन अगर मान लीजिए कि 300 सीट जनरल की है और उसमें 200 बाहरी आ जाएँ तो निश्चित रूप से विरोध होता है और होना भी चाहिए, क्योंकि हर स्टेट का अपना अपना, क्योंकि आरक्षण नीति और जो स्टेट की नीति है वो स्टेट के लिए ही है। तो निश्चित रूप से ये पहल है जो कि आगे जो कि मांग चल रही है, तो निश्चित रूप से पचहत्तर प्रतिशत तो नहीं लेकिन पचास प्रतिशत तो ज़रूर हो सकती है। लेकिन अब आगे देखना है कि क्या होता है। तो इसी के साथ धन्यवाद।